हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं शिवम सिंह आप सभी का स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पे और आई होप आप सभी अच्छे होंगे। और आज जो मैं ये notification लेके आया हूं, ये जॉब notification है भी और नहीं भी, क्योंकि इससे आपको जॉब तो मिलेगी लेकिन तुरंत जॉब नहीं मिलेगी, ठीक है। और ये अगर आप टीचर बनना चाहते हैं इंडिया में तो ये आपको एक एग्ज़ाम है जो कि आपको क्वालिफाई करना ही करना है। इसी के स्कोर के बेसिस पे आपका किसी भी कॉलेज में या फिर किसी भी गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट में आपका टीचर की पोस्ट आपको मिलेगी। और ये जो एग्ज़ाम कंडक्ट करवाता है वो करवाता है CBSE, Central Board of Secondary Education Delhi. इस एग्ज़ाम का नाम है Central Teacher Eligibility Test CTET। जैसे आपने सुना होगा कि स्टेट्स में होता है, यूपी टेट होता है, हरियाणा टेट होता है, ठीक है, तो अलग-अलग स्टेट टेट होते हैं, लेकिन ये Central TET है, ठीक है, यानी कि ये जो है पूरा आपका नेशन वाइड जो है आप, आप इसकी एलिजिबिलिटी रहेगी, ठीक है। और इसमें हम बात करेंगे कंप्लीट एप्लीकेशन डिटेल्स की बात करेंगे और इसका फॉर्म जो है वो आने वाला है, लेकिन आपको अगर notification पहले से मालूम हो और आपके क्या क्या डॉक्यूमेंट लगेंगे अगर वो आपको मालूम हो तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं और आपको उसको अप्लाई करने में कोई देर नहीं होगी। और प्लीज़ इसको अप्लाई करने का ये नहीं कि last date का वेट करें, ठीक है, जितनी जल्दी हो सके आप इसको अप्लाई कर दीजिए। अगर आप लास्ट में अप्लाई करेंगे तो आपके सेंटर जो हैं वो बहुत ही दूर जा सकते हैं, जो कि जनता के लिए अच्छी बात नहीं है। सेंटर जितनी पास हो उतना ही ज़्यादा अच्छा रहता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। And before starting this video, if you are new to my channel please go and subscribe my channel, ताकि जब भी मैं कोई notification की वीडियो डालूं तो वो उसका notification आपको मिल जाए। और उसके लिए आपको सिर्फ जाके जो नीचे बेल आइकन दे रखा है उसको प्रेस करना पड़ेगा और आप हमारा चैनल जो है सब्सक्राइब कर लेंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। ठीक, सबसे पहले हम बात करते हैं इसकी एप्लीकेशन डेट्स क्या हैं। इसकी एप्लीकेशन डेट्स जो है online जो है वो आपका जो application-process स्टार्ट होगा प्रोसेस वो आपका होगा थर्टी फर्स्ट ऑफ, अ, अक्टूबर से, और last date जो है वो है आपकी 24 नवंबर, ठीक है, 24 नवंबर इसकी last date है, ठीक। और यहाँ पे जो last date of submission है वो आपकी 25 है, 25 नवंबर, यानी एक दिन बाद। लेकिन आप यहाँ थोड़ा टाइमिंग को जरूर मेंशन कर लीजिएगा। टाइमिंग जो है यहाँ पे वो यहाँ पे दे रखी आपकी 15.30, यानी कि आपकी अगर इसको हम देखा जाए 3:30 बजे तक ही खुला रहेगा, ये नहीं कि आप इसको रात के 12 बजे फिल कर रहे हैं, ठीक है। तो last date जो है वो आपकी 24 है, ठीक है, 24 नवंबर 2022 इसी साल है, ठीक है। last date submission fees की जो है वो आपकी 25 नवंबर है, ठीक। टाइमिंग पे थोड़ा ध्यान दीजिएगा, ठीक। और अगर हम बात करते हैं इसके फीस के बारे में, तो इसकी जो फीस है वो आपकी, अगर हम इसमें पेपर 1 और पेपर 2 होते हैं, ठीक है, 1 टू फिफ्थ होते हैं और फिर उसके अबव वाले के लिए होते हैं, वो अलग होता है। तो उसको paper one and paper two है। अगर हम सिर्फ पेपर वन या फिर पेपर टू किसी एक को अप्लाई कर रहे हैं तो आपके पास जो है आपको पे करना पड़ेगा हज़ार रुपये, वन थाउजेंड रुपीज़, ठीक है, वन थाउजेंड रुपीज़, ठीक, वन थाउजेंड रुपीज़। लेकिन ये ओबीसी वालों के लिए और जनरल वालों के लिए है, ठीक है। इसमें ईडब्ल्यूएस का ऐसा कुछ ऑप्शन नहीं दे रखा है, ठीक है। एससी एसटी वालों के लिए जो है वो 500 है, पूरी हाफ हो गई है। लेकिन अगर आप दोनों पेपर फिल करते हैं, पेपर वन और पेपर टू, तो आपकी जो है आपको बारह सौ रुपये कंबाइन देने पड़ेंगे, ठीक है, कंबाइन देने पड़ेंगे। और छः सौ रुपये जो है वो एस सी एस टी वालों को के लिए हैं और जो फिजिकली डिसेबल्ड हैं, ठीक है, उनके लिए जो है छः सौ रुपये फीस है। अगर हम बात करते हैं एज eligibility criteria की, तो यहाँ पे एज की जो है बस एक ही एलिजिबिलिटी है कि जो कैंडिडेट होना चाहिए वो सत्रह साल से ऊपर का होना चाहिए, ठीक है। उसने जो है सेवनटीन ईयर्स की जो एज है वो अटेंड कर ली हो, ठीक है। और इसमें अबव एज का जो है वो कोई लिमिट नहीं दे रखी है, आप कभी भी इसके अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमने देख लिया कि इसकी एज एलिजिबिलिटी क्या है, फीस क्या है और एप्लीकेशन डेट क्या है। और जो इसका एग्जाम करने की जो बात हम सोच जो भी है वो एग्जाम आपका होगा अराउंड December में होगा, ठीक है। December से January के बीच में आपका एग्जाम हो जाएगा। December यानी कि आपका मान लीजिए लास्ट सेकंड लास्ट वीक में आपका हो जाएगा। और January की हम बात करें इस रेंज में हो जाएगा, मतलब इस सभी कोई स्पेसिफिक डेट नहीं आई है, लेकिन जैसे ही आपको आएगा वो एडमिट कार्ड में आपको मिल जाएगा, ठीक है। लेकिन एक और बात ये मैं बोल रहा हूँ, जितनी जल्दी हो सके आप अप्लाई कर दीजिए, वरना आपका सेंटर दूर जाएगा और आपको वहाँ जाने में परेशानी होगी, ठीक है। क्योंकि जब आप और जब आप फॉर्म फिल करेंगे तो उसमें आपको चार ऑप्शन दे रखे होंगे सिटी सेंटर चूज करने के लिए, तो उसमें आप जितना हो सके नियरेस्ट डालिएगा, ठीक है। और मैक्सिमम चांसेस ये होते हैं कि आपको आपकी फर्स्ट प्रेफरेंस वाला ही मिल जाएगा, लेकिन अगर आप ज़्यादा लेट में अप्लाई करते हैं तो आपकी जो सेकंड प्रेफरेंस है उस पर भी जा सकता है, ठीक है, ठीक। लेकिन कोशिश ये लोग ये करते हैं कि आपका जो है फर्स्ट ही प्रेफरेंस रहे, ठीक। अब जानते हैं इसकी एसेंशियल जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो क्या है। तो अगर हम बात करते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन की और टीचर फॉर क्लास स्पेसिफिकली हम यहाँ बात कर रहे हैं कि इसके लिए teacher for class one to five, इसी को हम बोलते हैं पेपर वन, ठीक है। ये आपका क्या है, ये ये आपका है पेपर वन, ठीक। पेपर वन में बात करते हैं तो अगर हम या तो आपके पास सीनियर सेकेंडरी एजुकेशन होनी चाहिए with at least fifty percent marks and passed और appearing in final year of two year diploma. Diploma किसमें किसमें होना चाहिए, एलिमेंट्री एजुकेशन में होना चाहिए, ठीक है, ठीक। या तो आपके पास सीनियर सेकेंडरी होनी चाहिए 45% मार्क्स और पास और appearing in final year diploma in elementary education in accordance with the NCTE, ठीक है, ये होना चाहिए, ठीक।
बात खत्म हो गई। अब बात करते हैं इसमें और क्या चाहिए कि सीनियर सेकेंडरी जो है आपका एटलीस्ट फिफ्टी परसेंट होना चाहिए, ठीक है। और आपने जो फाइनल ईयर या फिर अपीयरिंग, इसमें दोनों लोग अप्लाई कर सकते हैं, पास्ट भी हैं और अपीयरिंग भी हैं, दोनों अप्लाई कर सकते हैं। इसमें ऐसा कोई लिमिटेशन नहीं है कि सिर्फ पास्ट वाले ही अप्लाई कर सकते हैं, दोनों अप्लाई कर सकते हैं। और ये क्या final year of four year bachelor of elementary education, ठीक है, बी एल एड, ठीक है, जिसको बोलते हैं। तो ये वहाँ की बात हो गई है। अब बात करते हैं senior secondary at least fifty percent marks होना चाहिए, आप two year diploma in education होना चाहिए, स्पेशल एजुकेशन जो होता है, graduation with at least fifty percent marks and bachelor of education, ठीक है। मतलब ये जो आपका है ना, ये वाला जो graduation in with at least fifty percent marks, ठीक है, and bachelor of education B Ed, ठीक। ग्रेजुएशन आप किसी में बीए में हो, बीएससी में हो, कोई उससे माने नहीं, लेकिन आपका बीएड होना जरूरी है, ठीक है। ये हो गई आपके, अगर आप प्राइमरी स्टेट पेपर वन अगर आप देना चाहते हैं तो, और अगर टीचर बनना चाहते हैं क्लास वन टू फाइव के लिए, तो आप इसको आप, आपकी ये जो है ये आपकी क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, ठीक है। वहीं हम बात करते हैं, अगर आप चाहते हैं कि आप teacher for classes six to eighth बनना चाहते हैं एलिमेंट्री स्टेज के लिए, तो भी आपके लिए यहाँ पे जो है आ, कुछ eligibility criteria है एजुकेशन की, ठीक है। जैसे ग्रेजुएशन होना चाहिए आप, ठीक है, पास या फिर appearing in final year of two year diploma in elementary education, ठीक है, ठीक, graduation with at least fifty percent marks and pass और appearing appearing in one year bachelor in education B Ed होना चाहिए, ठीक है। Graduation with at least forty five percent marks and pass और appearing in one year bachelor, ठीक है। तो ये आपकी यहाँ पे कुछ आपका ये दे रखे हैं, आप इनको सबको पढ़ लीजिएगा, ठीक है। और ये आप जिस किसी के लिए भी एलिजिबल हो, ठीक है, अगर आप टीचर जो है वन टू फाइव के लिए हैं तो आप उसमें अप्लाई कर दीजिए, अगर आप सिक्स टू एट्थ के लिए हैं तो आप उसके लिए अप्लाई कर दीजिए, ठीक है। और अगर आप दोनों के लिए तो आप दोनों के लिए अप्लाई कर सकते हैं, इसमें कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। बस आपकी जो फीस है वो अराउंड जनरल ओबीसी के लिए दो सौ रुपये एक्स्ट्रा पड़ेगी, और अगर आप बात करते हैं एस सी एस टी वालों के लिए उनके लिए सौ रुपये एक्स्ट्रा फीस पड़ेगी। कोई इसमें ज़्यादा बड़ी फीस की मतलब ज़्यादा बात नहीं है, लेकिन अगर आप हैं तो आप इसमें आपको दोनों सर्टिफिकेट मिल जाएंगे, ठीक है। उसके हम बाद में बात करते हैं, पहले हम बात कर लेते हैं कि इसका पैटर्न क्या होगा। एग्जाम पैटर्न जो होगा पेपर वन और पेपर टू दोनों की हम अलग अलग बात करते हैं। पेपर वन में जहां आपका आएगा, ये आपका पेपर वन किसके लिए था, क्लास वन टू फाइव के लिए, प्राइमरी स्टेज के लिए है। इसका जो एग्जाम टाइम होगा वो आपका टू एंड हाफ होगा, यानी कि ढाई घंटे का पेपर होगा। ढाई घंटे का मतलब आपका वन फिफ्टी आपको मिनट्स मिलेंगे, आपको वन फिफ्टी मिनट्स में आपको वन फिफ्टी एम सी क्यूज करने पड़ेंगे, और सारे के सारे जो क्वेश्चन होंगे वो आपके एम सी क्यूज होंगे, कोई भी आपके डिस्क्रिप्टिव नहीं है, ठीक है। तो जैसे पहला क्या है इसमें, चाइल्ड डेवलपमेंट एंड ये जो है, ठीक है, चाइल्ड डेवलपमेंट वाला जो है वो आपका कंपलसरी है, वो सभी को देना है। लैंग्वेज वन, लैंग्वेज टू और मैथमेटिक्स एंड इन्वायरमेंटल स्टडीज, ठीक है।
तो इन सभी ये जो पाँच हैं इनमें से आपको तीस तीस एम सी क्यूज आएंगे और तीस तीस मार्क्स के ही आएंगे। आपको उसके लिए डेढ़ सौ मिनट यानी कि ढाई घंटे मिलेंगे, ठीक है। अब बात करते हैं जो लैंग्वेज वन है और जो लैंग्वेज टू है, इसमें से ये जो नीचे जो आपको चार्ट दे रखा है इसमें से आपको कोई भी दो लैंग्वेज जो है आपके अकॉर्डिंग जिसमें आपने स्टडी किया हो, ठीक है, वो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन जनरली क्या होता है कि लोग जैसे हम लोग जैसे यूपी वाले हैं तो हम हिंदी इंग्लिश अप्लाई कर लेते हैं या तो हम संस्कृत ले लेते हैं, तो मैं ये ले लेते हैं, ठीक है। बाकी स्टेट जो लैंग्वेज है उन बाकी स्टेट की लैंग्वेज है तो है तो हम लोग यहाँ पे जो भी जिस स्टेट से है वो यहाँ पे अप्लाई कर सकता है, क्योंकि ये जो है Central Teacher Eligibility Test है, तो यानी कि CTET है, तो यानी तो इसमें नेक्स्ट नेशन वाइज होगा, तो इसमें आप कोई भी जो आप अपना स्टेट की जो भी आपकी लैंग्वेज है, मदर टंग है, आप उसमें इसको अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन लैंग्वेज वन और लैंग्वेज टू कंपलसरी है, वो आपको यहाँ पे फिल करनी ही होगी, ठीक है। इसी में आपका पेपर होगा और सारे के language one, language two, mathematics, environmental studies, child development, इन सब के तीस तीस क्वेश्चन आएंगे, थर्टी थर्टी क्वेश्चन आएंगे और आपको थर्टी मार्क्स की ईच जो टॉपिक है वो पांच टॉपिक है ना, तो आपके 150 मार्क्स हो गए, ठीक है, वो आपको मिलेंगे। और वहीं हम बात करते हैं पेपर टू की, तो जो कि आपके क्लास सिक्स से लेके एट तक की है। एलिमेंट्री स्टेज के लिए इसमें भी जो आपका टाइम पीरियड मिलेगा वो आपको मिलेगा 150 मिनट्स मिलेंगे। 150 मिनट्स में आपको 150 फिफ्टी एम सी क्यूज करने पड़ेंगे। और जो यहाँ पे है वो भी यहाँ पे अगर देखा जाए तो चाइल्ड डेवलपमेंट यहाँ भी है, लैंग्वेज वन लैंग्वेज टू यहाँ भी है, लेकिन वहाँ पे जहाँ पे आपका मैथमेटिक्स था वहाँ पे मैथमेटिक्स, यहाँ पे मैथमेटिक्स एंड साइंस भी हो गया है और social studies and social science भी यहाँ पे, हिस्ट्री सिविक्स ज्योग्राफी के थोड़े क्वेश्चन भी पूछे जाएंगे यहाँ पे। और लैंग्वेज अगर आपको सिलेक्ट करते हैं तो लैंग्वेज में हमने जैसे बता रखा है कि आप यहाँ तो इसमें से कोई भी जो लैंग्वेज है यहाँ पे आपके लैंग्वेज दे रखा है, कोड नंबर दे रखा है। और प्लीज़ अगर फॉर्म फिल करते हुए कृपया करके आप ना ये जो कोड नंबर है उसको ज़रूर आप देख लीजिएगा, वरना ये आपको ना बाद में बहुत परेशानी करेगी, दिक्कत करेगी। अगर ये हल्का सा भी गलत हो गया तो आपका पेपर पूरा ख़राब जाएगा, क्योंकि बहुत ही और ये पेपर मतलब एक भी पेपर मिस करना मुझे नहीं लगता ये अच्छी बात है। मतलब अगर आप एलिजिबल हैं तो आप उसको अप्लाई कर दीजिए, ठीक है। और ये हो गया हमारा एग्जाम पैटर्न हो गया। और इसमें हमने देख लिया है कि आपके कैसे, जैसे इसमें क्या है कि आपका देखिए इसमें ये थर्टी थर्टी क्वेश्चन है, ठीक है, लेकिन इसमें उसमें क्या था आपके फाइव पार्ट्स थे, फाइव में थर्टी थर्टी क्वेश्चन थे, लेकिन इसमें क्या है आपके फोर ही पार्ट हैं, ठीक है। या तो आप फोर वाला अप्लाई करो या तो फाइव, इनमें से कोई में से एक करना पड़ेगा। तो इसीलिए जो है सिक्सटी सिक्सटी क्वेश्चन कर दिए गए हैं। और ये जो है आपके तीन जो है ये नब्बे, तीन तीन नब्बे करके हैं, ठीक है। तो मतलब क्वेश्चन की क्वांटिटी सेम है, बस आपका जो एक वेटेज होता है, ठीक है, मैथमेटिक्स और साइंस का, वो थोड़ा बढ़ा दिया गया है। बाकी उसमें तो आपका इन्वायरमेंटल स्टडीज डाल दिया गया था तो उसका डिवाइड हो गया था टोटल, ठीक है। अब बात करते हैं कि जो सर्टिफिकेट मिलेगा अगर आपने ये स्कोर कर लिया, आपने क्वालिफाई कर लिया, ठीक है, एक आपको एक कट ऑफ रखी जाती है, अगर आपने उसके ऊपर लेके आए हैं नंबर तो आप जो है आपका जो इस आप उसको क्वालिफाई कर चुके हैं और लेकिन कट ऑफ क्लियर करना ही बहुत बड़ी बात नहीं है, कट ऑफ से आपको अच्छा स्कोर भी करना है, ठीक है। कट ऑफ तो मतलब एक है कि मिनिमम, ठीक है। आप कोई अगर कट ऑफ की एक नंबर ज़्यादा लेके आता है ना तो ये कोई बड़ी बात नहीं है, कोई अच्छी बात ज़्यादा नहीं है, क्योंकि आपका जो स्कोर है वो ख़राब हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि जो स्कोर बनता है ना वो बनता है जो टॉप लेके रैंक लेके आए, जो टॉप मार्क्स लेके आया होगा ना, उसको एज अ हंड्रेड ट्रीट किया जाएगा, फिर उसके हंड्रेड या फिर थाउजेंड ट्रीट किया जाएगा, फिर उसके अकॉर्डिंग जो है आपकी रैंक देखी जाएगी कि आपने उसके कंपेरिजन में कितने नंबर लेके आए हो, ठीक है। तो फिर उससे आपका स्कोर बनेगा और जो कि मतलब जिसको हम परसेंटाइल बोल देते हैं, ठीक है, वो बनेगा, ठीक है। तो जितना अच्छा आपका स्कोर होगा ना, सिर्फ आप ये ना सोचिए कि हमें कट ऑफ करना है, क्लियर करना है, कट ऑफ नहीं क्लियर करना है, हमको अच्छा स्कोर करना है। अच्छा स्कोर करेंगे तो आपकी मेरिट अच्छी बनेगी, मेरिट अच्छी बनेगी तो आपका सिलेक्शन जल्दी हो जाएगा। गवर्नमेंट जॉब होंगी निकलेंगी तो गवर्नमेंट जॉब में मोस्टली क्या होता है कि वो लोग मेरिट के हिसाब से देखते हैं। अगर आपके पास आपने ग्रेजुएशन किया है, डिप्लोमा में अच्छे स्कोर है, आपके सेकंड सीनियर सेकेंडरी में अच्छे स्कोर है, देन और आपने इसमें अच्छा स्कोर करे तो देन आपकी डेफिनेटली आपकी जो मेरिट बनेगी ना वो बहुत अच्छी बनेगी और आपका सिलेक्शन बहुत जल्दी हो जाएगा, ठीक है। अगर हम बात करते हैं इसका जो सर्टिफिकेट मिलेगा हमको, CTET का सर्टिफिकेट मिलेगा, ये आपका सात साल के लिए, seven years from the date of declaration of its result of for all category, ठीक है। इसमें कोई ये नहीं है कि एससी वाले के लिए कोई छूट है कि वो उसको दो साल और एक्स्ट्रा मिले, नहीं, वो सबके लिए सात ही साल का है, सात साल का ही है आपको जो है ये सर्टिफिकेट वैलिड रहेगा, ठीक है। और इसमें आपका कोई भी रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि आप कितनी नंबर ऑफ अटैम्प्ट दे रहे हैं रखें हैं, और लेकिन आपका सर्टिफिकेट होंगे तो अगर आप के पास कोई सर्टिफिकेट जैसे आपने कट ऑफ क्लियर, इस बार में आपने कट ऑफ क्लियर कर ली, अगली बार आप चाहते हैं कि आपका स्कोर अच्छा हो जाए तो आप फिर से आप एग्जाम दे सकते हैं। इसमें कोई भी गलत बात नहीं है कि आप जो है इसको दो तीन बार दे रहे हैं, मल्टीपल टाइम्स आप पेपर दे रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है। आप इसको देते रहिए, अपना स्कोर जितने अच्छा हो सके उतना अच्छा स्कोर कर लीजिए, ताकि जब भी कहीं वैकेंसी निकले तो आपका सिलेक्शन मेरिट के बेसिस पे हो जाए, ठीक है। तो ये रही आज की वीडियो। हमने आज इसमें ये बताया कि अब ये हो, हमने एप्लीकेशन डेट्स देख ली हैं, हमने इसका जो Online application डेट देख ली है, फॉर्म फिल कब करना है, लास्ट डेट क्या है और इसकी फ़ीस की लास्ट डेट क्या है। और हाँ, और एक बात इंपॉर्टेंट बात ये है कि आपको इसमें दोनों मोड से आप इसमें आ, वो कर सकते हैं, फ़ीस सबमिट कर सकते हैं, ऑफलाइन भी ऑनलाइन भी, आप नेट बैंकिंग कर सकते हैं, डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड से कर सकते हैं, और आप चालान विद से भी कर सकते हैं, ठीक है। तो इसमें आपका कोई ये नहीं है कि ऑनलाइन ही करनी है ऑफलाइन ही करनी है, ऐसा कुछ नहीं, दोनों से आप कर सकते हैं, ठीक है। और जल्दी से जल्दी हो सके इसको फॉर्म भर दीजिए, फॉर्म अभी आया नहीं है लेकिन जल्दी ही आ जाएगा और दिवाली के बाद में, ठीक है। तो इस वीडियो को अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हम कोई भी वीडियो डालें, हम ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस जो है डाला करते हैं, हम जॉब नोटिफिकेशन डाला करते हैं, एडमिशन रिलेटेड जॉब डाला करते हैं। और अभी जो कोई अगर हमारी साइंस की वीडियो पढ़ना चाह रहा हो, ठीक है, फिजिक्स हम अभी पढ़ा रहे हैं अपने इसी चैनल पर, तो वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकता है। और इस वीडियो को जितना हो सके शेयर कर लीजिए, क्योंकि अगर आपके डॉक्यूमेंट अभी आपके एटलीस्ट कम से कम अभी कितना वन वीक बचा हुआ है, तो अब वन वीक में आप अपने सारे डॉक्यूमेंट्स प्रिपेयर कर लीजिए, फोटोज प्रिपेयर कर लीजिए, आपकी जो आपके जो ये हैं कास्ट सर्टिफिकेट अगर नहीं बने हैं तो वो बना बनवा लीजिए, ठीक है। आपका जो भी है, जो भी डॉक्यूमेंट आपको लगते हैं, ठीक है, ई डब्ल्यू एस वाले भी कर सकते हैं, अपना सर्टिफिकेट बनवा सकते हैं, ओ बी सी वाले बनवा लें, एस सी एस टी वाले बनवा लें, जिन जो भी। और ओ बी सी में याद रखिएगा, ओ बी सी में आपको अगर आप नॉन क्रीमी ले रहे हैं, क्रीमी ले रहे हैं, दोनों आपको इसमें मेंशन जरूर करना पड़ेगा, ठीक है। वो यहाँ पे कॉलम आएगा। और इस जो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और अपने दोस्तों से शेयर करिए कि वो भी इस चैनल को सब्सक्राइब करें। And wish you a very happy Diwali. Thank you guys.